तो दोस्तों, क्या आप भी मेरी तरह इस कागज़ से एरोप्लेन बनाना चाहते हैं? तो जैसा जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा आप करते जाइए। ये देखिए, कुछ इस तरह से फोल्ड करते जाइए, इस तरह से, फिर इसको पलटी कीजिए। ये देखिए, मैंने एक बार पलटी किया, फिर इस तरह से आप फोल्ड कीजिए एक बार और। अब इसे अच्छी तरह से उड़ा सकते हैं।